दोस्तों, axis बैंक के अंदर अगर आप लमसम अस्सी हज़ार रुपये का निवेश करते हैं तो इससे आप एक करोड़ चौदह लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। दोस्तों, जब हम निवेश करते हैं तो हमारे टारगेट अलग-अलग होते हैं। अगर आपको घर बनाने के लिए एक करोड़ रुपए फंड की ज़रूरत है, या फिर आप अपना रिटायरमेंट प्लान करना चाहते हैं, या फिर बच्चों के फ्यूचर के लिए आपको एक बड़े फंड की ज़रूरत है, तो आज हम आपके लिए axis का एक ऐसा इन्वेस्टमेंट प्लान लेकर आए हैं जिसके अंदर लमसम अस्सी हज़ार रुपये से एक करोड़ चौदह लाख रुपए का फंड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। दोस्तों, निवेश करने से पहले बहुत सारी बातों का हमें ध्यान रखना होता है। हम जहां पर निवेश कर रहे हैं वहां पर हमें रिटर्न कितना मिल रहा है, और दूसरा यहां पर हमारे जो पैसे हैं वो कम टाइम के अंदर कैसे बढ़ सकते हैं। क्योंकि अगर आप बैंक एफडी के अंदर या फिर एलआईसी में पैसे को निवेश करते हैं तो ब्याज दर पाँच से लेकर सात फीसदी आपको मिल जाती है। लेकिन अगर आप उसे कंपेयर करेंगे इन्फ्लेशन रेट, महंगाई दर के साथ, तो आपको पता चलेगा कि ये जो ब्याज दर है इस पर आपको जो रिटर्न है वो बिल्कुल ज़ीरो मिल रहा है। लेकिन दोस्तों, जब मैच्योरिटी के बाद आप उस पैसे को वापस लेंगे बैंक एफडी या एलआईसी के अंदर, तो इन्फ्लेशन रेट इतना ही बढ़ चुका होगा। इसलिए निवेश करने से पहले इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है कि जहाँ पर हम पैसे को निवेश कर रहे हैं वहाँ पर हमें कितना रिटर्न मिल रहा है और ये रिटर्न कंपाउंड है या फिर सिंपल इंटरेस्ट रेट के हिसाब से। अगर आपको कंपाउंड रिटर्न मिलता है तो यहाँ पर आप कम पैसे से भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं। अगर आपको बैंक एफडी या फिर एलआईसी के अंदर एक करोड़ रुपए फंड बनाने की बात हो तो आपको कम से कम पच्चीस से लेकर तीस लाख रुपए का निवेश करना होगा। जबकि आप यहाँ पर Mutual Funds के अंदर कम से कम यानी सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये से ही एक करोड़ चौदह लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। दोस्तों, पिछले दस साल के अंदर म्यूचुअल फंडों के अंदर जो रिटर्न है वो कंपाउंड काफ़ी शानदार मिला है, क्योंकि दोस्तों Mutual Funds के अंदर भी स्मॉल कैप और मिड कैप सेक्टर के म्यूचुअल फंडों ने पिछले दस साल के अंदर या फिर हम एक साल की भी बात कर लें तो सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है। स्टॉक मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर है और इसका फायदा आप Mutual Funds को डायरेक्ट दिखाई देता है, क्योंकि Mutual Funds की जितनी भी स्कीम आप देखेंगे उनका जो रिटर्न है वो ऑल टाइम हाई के आसपास है। Mutual Funds में शॉर्ट टर्म में करेक्शन ज़रूर आते रहते हैं, लेकिन अगर आपका नज़रिया है थोड़े से ज़्यादा टाइम निवेश करने का तो आप कम पैसे निवेश करके भी एक बड़ा फंड आसानी से बना सकते हैं। हम आपके लिए axis का एक बेहतरीन ऐसा प्लान लेकर आए हैं। दोस्तों, ये मिड कैप कैटेगरी का प्लान है और इसका जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। इस फंड ने अब तक जो रिटर्न दिया है वो एनुअली 19.35% है, जबकि पिछले पाँच साल में इस फंड का रिटर्न 21.23%, लास्ट थ्री ईयर में 21.54% और लास्ट वन ईयर में इस फंड ने 22.73% का रिटर्न दिया है। Axis mid cap fund direct plan growth. दोस्तों, ये फंड ऐसा है जिसका रिटर्न 19% से ज़्यादा रहा है, जबकि कोरोना लॉकडाउन के अंदर जो स्टॉक मार्केट क्रैश हुआ था उसे पार करने के बाद भी इस फंड ने एनुअली काफ़ी शानदार कंपाउंड रिटर्न दिया है। यहाँ से अगर आपको 18% का रिटर्न मिल जाता है और आप सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये का निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप सिर्फ पाँच साल के अंदर अपने अस्सी हज़ार रुपये से एक लाख तिरासी हज़ार इक्कीस रुपये का फंड बना सकते हैं। जबकि अगर आप 10 साल तक इस प्लान में अस्सी हज़ार रुपये को निवेश करते हैं तो यहाँ से चार लाख अट्ठारह हज़ार सात सौ सात रुपये का फंड बना सकते हैं। रिटर्न इसमें तीन लाख अड़तीस हज़ार रुपये का होगा। जबकि दोस्तों अगर आप पंद्रह साल तक इस प्लान में इस पैसे को निवेश करते हैं तो इससे आप नौ लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ रुपये का फंड बना सकते हैं। रिटर्न इसमें आठ लाख सतहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये का आपको मिल जाएगा। जबकि दोस्तों बीस साल के अंदर आप अस्सी हज़ार रुपये से इस फंड में इक्कीस लाख इक्यानवे हज़ार रुपये तक फंड बना सकते हैं और रिटर्न इसमें इक्कीस लाख ग्यारह हज़ार रुपये तक आपको मिल जाएगा। जबकि पच्चीस साल में दोस्तों कंपाउंड रिटर्न से आपके अस्सी हज़ार रुपये की वैल्यू पचास लाख तेरह हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाएगी और रिटर्न इसमें उनचास लाख तैंतीस हज़ार रुपये का आपको मिल जाएगा। जबकि दोस्तों इस अस्सी हज़ार रुपये से तीस साल के अंदर आप एक करोड़ चौदह लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं और रिटर्न इसमें एक करोड़ तेरह लाख रुपए का होगा। दोस्तों म्यूचुअल फंडों के अंदर जो रिटर्न है वो कंपाउंड मिलता है। यही वजह है कि यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके अपने किसी भी टारगेट को पूरा कर सकते हैं। तीस साल का टाइम थोड़ा लंबा ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो आपको काफ़ी शानदार मिला है। और दोस्तों जिस फंड की हम बात कर रहे हैं वो मिड कैप सेक्टर का फंड है। और पिछले अगर हम बात करते हैं एक साल की, तो मिड कैप सेक्टर के अंदर जो ग्रोथ है स्टॉक मार्केट के अंदर वो 40% से ज़्यादा मिली है। यहाँ पर भी मिड कैप कैटेगरी के कुल मिलाकर 69 स्टॉक हैं जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। और टॉप होल्डिंग में Trent, Cholamandalam, Supreme Industry, the Indian Hotel, यानी दोस्तों कुल मिलाकर बेहतरीन स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों यहाँ पर पैसे को डिवर्सिफाई किया गया है अलग अलग सेक्टरों के अंदर। चाहे से हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लें तो फाइनेंशियल, केमिकल और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। जबकि यहाँ पर इक्विटी के अंदर 90% पैसा और डेट फंडों में लगभग साढ़े छः परसेंट पैसे को यूज़ किया गया है। और दोस्तों इस फंड का एयूएम यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट काफ़ी बड़ा है, तेईस हज़ार पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए का, यानी इतने पैसे लोगों ने इस प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। जबकि मिनिमम यहाँ पर आप निवेश करना चाहते हैं तो पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। जबकि फंड की करंट एनएवी का प्राइस नाइन्टी सेवन रुपीज़ है, यानी आप जो पैसा निवेश करेंगे और जो भी एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी और फंड की रेटिंग थ्री है। जबकि दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर फंड की एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की, तो दोस्तों ये भी काफ़ी कम है कैटेगरी के हिसाब से सिर्फ 0.53% का। जबकि अगर टैक्स की बात करें तीस साल के बाद आपको एक लाख चौदह हज़ार रुपये में से सिर्फ 10% का एल टी सी जी टैक्स देना होगा और बाकी पैसा आपको मिल जाएगा। जबकि दोस्तों अगर हम फंड मैनेजमेंट टीम की बात करते हैं तो इस फंड को मैनेज कर रहे हैं श्रेयस और विनायक। जबकि अगर बात की जाए axis एएमसी की, तो दोस्तों एसेट के हिसाब से इस फंड हाउस के पास दो लाख बासठ हज़ार करोड़ रुपए का एयूएम है और एसेट के हिसाब से रैंक सेवन नंबर पर है। फंड हाउस काफ़ी पुराना है। तो दोस्तों Mutual Funds के अंदर हमें कंपाउंड रिटर्न से ये फ़ायदा मिलता है कि यहाँ पर हम अगर कम पैसे भी निवेश करते हैं तो अपने किसी भी टारगेट को आसानी से पूरा कर सकते हैं। और अगर हमारा टारगेट है कम पैसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने का, तो यहाँ पर हम कम से कम पैसे को निवेश करके भी अपने उस टारगेट को आसानी से पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों म्यूचुअल फंडों के अंदर रिस्क ज़रूर होता है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो पैसा है वो सारा का सारा स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। इसलिए जब आप निवेश करते हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जहां पर आप निवेश कर रहे हैं वहां पर आप कितना रिस्क ले सकते हैं और आपको कितना प्रॉफिट मिल सकता है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।